वित्मंत्री निर्मला सीता रमण ने कॉंग्रेस के नियाई पत्र को, कॉंग्रेस के चुनावी घोशना पत्र को बड़ी तलीनिता से और बड़े गोर से पढ़ा और उनका ये जो कुरसी बचाओ बजट है, ये एक तरह से कॉपी पेस्ट हमारे जो प्रपोजल्स थे, उस घोशना पत्र में ऐसा प्रतीत होता है उसमें से Employment Linked Incentive था, पहली नौकरी पक की जो Apprenticeship स्कीम प्रोग्राम था, जिसको Internship प्रोग्राम के तौर पर प्रस्तुत किया गया है Angel Tax का जो Startup से Abolition की बात हमने अपने घोशना पत्र में, न्याय पत्र में कही थी ये सारी बाते वहां से उठाई गई है हमारी आशा और विश्वास है कि आने वाले दुनों में वो हमारे घोशना पत्र की और भी अच्छी चीज़ों को उठाएंगी और इस देश को उसका लाब पहुँचेगा यहाँ पर मोटे तौर पर साथ आठ अंकों में कुछ बाते हैं जो हमारी आशा थी और उस पर इस बजट का response क्या रहा है उसको अंकित कर देते हैं सबसे बड़ी बेरोजगारी की समस्या इस देश के सामने है और यह हमारे देश की सबसे बड़ी चुनोती है और आशा थी कि इस बजट में ऐसा कुछ होगा जिससे की रोजगार का स्रिजन होगा, बेरोजगारी की समस्या का अंत होगा, चोटी-चोटी नौक्रियों के लिए लाखों लोग आवेदन देते हैं रिस्पॉंस में जो हुआ है वो बहुत कम है, रिस्पॉंस में जो कॉपी-पेस्ट किया गया है वो भी ठीक से नहीं किया गया है और रिस्पॉंस में कहा गया है कि 2 करोण 90 लाख लोग, तीन तरह की स्कीमों में करीब 2 करोण 90 लाख लोगों को फायदा होगा, ये एक बहुत exaggerated नंबर लगता है, ऐसा नहीं होने वाला है और कहीं न कहीं रोजगार स्रिजन का एक बड़ा मौका खो दिया गया है दूसरी बात महंगाई की, ये देश कमर तोड महंगाई से जूज रहा है, आज wholesale price inflation करीब 3.4% है, food inflation की जो last reading थी वो 9 प्रतिशत है और उसके बाद भी economic survey में 1.7% के एक manufacturing deflator की बात की गई है, इन numbers को justify करने के लिए विश्व के बड़े बड़े अर्थशास्त्री उस deflator के number से यकीन नहीं रखते हैं और ये भी मानना बड़ा मुश्किल है कि अगर 8.2% GDP ग्रोथ हो रही है, तो क्रिशी सर्फ 1.4% पे और consumption जो दो तिहाई हिस्सा होता है GDP का, वो मात्र 4% पे कैसे ग्रोथ हो रहा है खेर economic survey में महेंगाई पर कुछ sentences, कुछ वाक्य बोले गए थे, वित्त मंत्री ने अपने तीसरे paragraph में महेंगाई पर मात्र 10 शब्द बोले हैं तो महेंगाई को खत्म करने की, आम आदमी को राहत दिलाने की, जरूरी समानों पर tax को कम करने की कोई राहत कहीं दिखाई इस बजट में नहीं दीए तीसरा जिस पर हम बात करना चाहते हैं, वो शिक्षा है, और ये सच है कि शिक्षा का बड़े तौर पर गुर्वत्ता उसमें कम है आज बच्चे अपनी क्लास के हिसाब से, आधे से ज़ादा बच्चे अपनी क्लास के हिसाब से जिस क्लास में वो हैं उस तरह का ना text पढ़ सकते हैं ना उस तरह की math कर सकते हैं ना उस तरह का गणित कर सकते हैं और ये भी माना जाता है कि उस तरह की skill नहीं है तो शिक्षा पर कहीं न कहीं ध्यान देना जरूरी था एक और बात और ये बहुत बड़ी बात आज की तारीक में ये बहुत गर्म बहुत बड़ा मुद्धा और वो मुद्धा NEET का है, NEET की परीक्षा जिस तरह से लीख हुई, NEET वो परीक्षा है, जो स्कूल के शिक्षा के बाद होती है, बारवी के तुरंत बाद की परीक्षा है, और आशा थी कि इस पर बजट में कुछ ना कुछ अंकित किया जाएगा लेकिन नीट पर एक शब नहीं बोला वित्तमंत्री ने स्कूल एजुकेशन का ये हाल है कि लगातार बजट के बनिस्पत स्कूल एजुकेशन के बजट को घटाया जा रहा है और पिछले बार के बजट में एक लाख सोला हजार चारसो सत्रा करोड रुपे खर्च करने की बात थी लेकिन जो अनुमाने जो रिवाइज हुए है फिगर्स उसमें वो एक लाख आठ हजार 888 रुपे खर्चा हुआ है करीब आठ हजार करोड रुपे एजुकेशन पर शिक्षा जैसी चीज़ पर कटोती की गई है चौथा पॉइंट हेल्थ केर स्वास्त का है और ये सर्वविदित है सबको पता है कि पब्लिक हेल्थ केर का बुरा हाल है सरकारी एस्पतालों का बुरा हाल है डॉक्टर की, नर्सर्स की टेकनीशन की कमी तो है ही जाच की, मशीनों की डाइगनॉस्टिक्स की भारी कमी है और ये माना जा रहा था कि हेल्थ पर स्वास्त पर खर्चा जादा किया जाएगा लेकिन स्वास्त पर भी जीडिपी के बनिस्पत खर्चा घटाया जा रहा है और अब सिर्फ वो 1.9% रह गया है और सुनने की बात ये भी है कि पिछली बार का जो बजटेट अमाउंट था वो 88,956 करोड था खर्च 80,000 करोड से कम किया गया 8,000 करोड की से जादा की इसमें भी कटोती की गई पाँचवा जरूरी पॉइंट है कि आए जो थमसी गई है जो वेज बिल थमसे गए है जो लोगों की इंकम और आए बढ़ नहीं रही है लगबग 6 साल से लोगों की इंकम एक जैसी प्रतीत हो रही है वर्ष 2017 से 18 वित्यवर्ष 18 से 23 के बीच में जो स्वर रोजगार पाते हैं वो 12,800 रुपए कमाते हैं प्रतीमा जो दिहारी मजदूर है वो करीब करीब 7,400 कमाते है और जो मजदूर है वो 19,750 कमाते है हमारी हमेशा से डिमांड रही है हमारे मैनिफेस्टों में रहा है कि 400 प्रती दिन की नियूनतम आए हर श्रेणी की होनी चाहिए इस श्रेणी की जो आए है मजदूरों की जो आए है वो 400 रुपए प्रती दिन पर फिक्स किया जाए यह हमने अपने गोशना पत्र में डाला था लेकिन असलियत यह है कि 0 से 20 परसंट टैक्स ब्रैकिट के अलावा किसी भी टैक्स देने वाले को कोई राहत नहीं है और खास तोर से दिहाडी मजदूर वो लोग जो शायद टैक्स ब्रैकिट में नहीं आते हैं जो गरीब और गुर्बत से जूज रहे हैं पिछले सिछे सालों में जिनकी इंकम नहीं बढ़ी है उनको कोई भी राहत कोई भी रियायत नहीं दी गई है छठा बड़ा पॉइंट और ये कृशी को लेकर है हमारे देश की 65-70% लोग की कृशी से संबंद रखते हैं एक ही मांग लगातार किसान कर रहे है किसानों की शहादत भी हो गई किसान आज भी मांग कर रहे है कि MSP की कानूनी गारंटी हमें मिलनी चाहिए इस कानूनी गारंटी का उलेख उस घोशना पत्र में भी है कॉंग्रिस के जिससे copy paste करने का तमाम काम वित्यमंत्री ने किया है काश उन्होंने ये भी किया होता लेकिन response में उन्होंने क्रिशी का बजट घटाया है as a percentage of the budget और एक ये भी सत्य है कि MSP की legal guarantee पर कानूनी guarantee पर उन्होंने एक शब नहीं बेवला है साथवी बड़ी बात education loans को लेकर कहा गया और क्योंकि इतनी जादा बेरोजगारी है, लोगों की आए कम है महंगाई जादा है, जो education loan लिये गए थे, हमारी ये मांग थी, हमारे घोश्रापत्र में भी हमने अंकित किया था, कि एक बार जो outstanding education loans हैं, उनको माफ कर दिया जाए, लेकिन ऐसा नहीं हुआ और response में education loan देने की बात हुई, लेकिन जो education लोग लेकर आज जूज रहें उस education loan को चुकाने में क्योंकि उनको नौकरिया नहीं मिली हैं उनके परिवार की आय कम हो गई है वो महंगाई से जूज रहें, उसके बारे में कुछ नहीं किया गया और वो जरूर इससे निराश होंगे, अंत में एक बहुत ज्वलंत और बहुत बड़ा मुद्दा इस समय अगनीपत स्कीम को लेकर है, लगातार हम देख रहे है कि सेना उसका विरोध कर रही है लगातार शहीद परिवार उसका विरोध कर रहे है दो तरे की भांती करने का दोयन दर्जा सेना के एक वर्ग को देने का विरोध किया जा रहा है और हमारी शुरू से मांग ये रही है हमारी मैनिफेस्टों में था कि अगनीपत स्कीम को विड्रौ किया जाए लेकिन अगनीपत स्कीम पर भी एक शब्द नहीं था, उसको खत्म करने का